हेलो दोस्तों, मैं हूँ दीपिका, jayashfamilykitchen में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम बनाएंगे मेथी के हेल्दी और टेस्टी पकौड़े। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं हम मेथी के पकौड़े। तो ये ली है मैंने एक बंच मेथी, जिसे मैंने अच्छी तरह से तोड़ करके दो से तीन पानी में धो लिया है और इसका पानी जो है एक्स्ट्रा पानी उसे हमने निकाल दिया है। तो दोस्तों, बहुत पहले ही मैंने इसे धो करके रख लिया था ताकि जो इसका एक्स्ट्रा पानी है वो अच्छी तरह से निकल जाए। तब हम इसे काट लेते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर मैं कैंची का यूज कर रही हूँ मेथी को काटने के लिए। और मुझसे कैंची में ही अच्छे से भाजी वगैरह काटते बनती है, मतलब मेथी काटते बनती है। तो हम इसे काट के तैयार कर लेते हैं। तो ये देखिए, हमने पूरी मेथी को काट लिया है। तो दोस्तों, अब हम लेते हैं एक मिक्सिंग बाउल और उसमें हमने जो मेथी काट करके रखी हुई है वो हम उसमें डाल देंगे। और ये देखिए, मैंने इधर धनिया लिया हुआ है, इसे भी डाल देते हैं। अब लिया हुआ है मैंने इधर मिर्च, इसे भी डाल देते हैं। और लिया हुआ है इधर हरा प्याज। हरा प्याज से थोड़ा फ्लेवर अच्छा आ जाएगा पकौड़ों का, तो डाल देते हैं। इधर दोस्तों देखिए, मैंने लिया हुआ है एक छोटी चम्मच सौंफ और ये आधी चम्मच अजवाइन, इसे भी डाल देते हैं। ये लिया हुआ है मैंने इधर आधी चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट।
और अब हम डालेंगे इसमें अपने स्वाद के अनुसार नमक। और हम डाल देंगे इसमें लाल मिर्च पाउडर, हरा धनिया थोड़ा सा और थोड़ा सा हल्दी पाउडर कलर के लिए। इन सभी चीज़ों को अच्छी तरह से हम मिला लेंगे। तो दोस्तों, हमने जो नमक डाला है उससे मेथी पानी छोड़ेगी और अपनी जो क्वांटिटी है उससे थोड़ी कम हो जाएगी मेथी। तो आपको नमक ध्यान में रख कर के ही डालना है। और कम हो जाए नमक, लेकिन ज़्यादा नहीं होना चाहिए दोस्तों। इसे हम ढक करके रख देते हैं दस मिनट के लिए। तो ये देखिए हमारे जो दस मिनट हैं वो हो चुके हैं। अब मेथी को हम देख लेते हैं एक बार। तो ये देखिए मेथी जो है दब गई है। तो देखिए मेथी में पानी छोड़ दिया है मेथी ने। तो अब हम इसमें बेसन ऐड करेंगे। तो हम बेसन को थोड़ा थोड़ा कर कर ही डालेंगे। हम एकदम से बहुत सारा बेसन नहीं डालेंगे। और इधर मैंने दो बड़ा चम्मच बेसन लिए हुआ है और लूँगी अब इसमें मैं दो छोटा चम्मच चावल का आटा। चावल के आटे से हमारे पकौड़े क्रिस्पी बनेंगे। आप चाहें तो इधर पर सूजी का भी यूज़ कर सकते हैं। सूजी डालेंगे लेकिन दोस्तों तो हमें थोड़ी देर के लिए रेस्ट पे रखना होगा फिर से। अच्छी तरह से हम मिला लेंगे और हमें ज़रूरत लगेगी तो हमें इसमें बेसन और ऐड कर लेंगे हम। तो ये देखिए एक चम्मच बेसन मैं और ऐड कर रही हूँ। अच्छी तरह से हम मिला लेंगे। तो दोस्तों अब हम चूल्हे पर कढ़ाई को चढ़ा देते हैं तेल गर्म होने के लिए। तो ये देखिए मैंने इधर मूंगफली का ऑयल लिया हुआ है।
तो दोस्तों, इसमें ये जो तैर रहा है वो कचरा नहीं है, मूंगफली का जो तेल है वो नीचे बैठ जाता है बॉटल में, वही है। तो हमें इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो अब हम मेथी के जो पकौड़े हैं उन्हें हम डाल देते हैं और अच्छी तरह से हम मीडियम फ्लेम पे गोल्डन ब्राउन होने तक सेंक लेंगे। अच्छी तरह से हम इन्हें फ्राई कर लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, हमारे जो पकौड़े हैं वो अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं। तो हम इन्हें एक बर्तन में निकाल लेते हैं और इनका जो एक्स्ट्रा ऑयल है उसे हम आ, निकाल के अलग कर देंगे इस तरह से। इस तरह से करेंगे तो एक्स्ट्रा ऑयल जो है वो वापस कढ़ाई में चला जाएगा। ये देखिए, इसी तरह से दोस्तों हम सभी पकौड़ों को बना करके तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए हमारे पकौड़े बन गए हैं।
तो ये देखिए दोस्तों, हमारे मेथी के पकौड़े बन कर के तैयार हैं, एकदम टेस्टी और हेल्दी। तो दोस्तों, आप लोग भी इसी तरह से मेथी के पकौड़े बनाइए घर में। और देखिए, आप इसे हरे धनिया की चटनी या टोमेटो सॉस के साथ एंजॉय कर सकते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, ये होममेड टोमेटो सॉस बनाया हुआ है मैंने घर में। तो इसकी रेसिपी अगर आपको चाहिए है तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसे दे दूँगी। तो दोस्तों, आप लोग भी इसी तरह से क्रिस्पी methi pakoda बना करके तैयार कीजिए और मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए।